महादेव सट्टेबाजी मामले में मुंबई पुलिस ने 32 लोगों के खिलाफ एफायर दर्ज करी है जिसमें डावर कमपनी के डारेक्टर गौरफ बर्मन और चियर्मन मोहित बर्मन भी शामिल है दर्ज की गई एफायर में दोनों के खिलाफ धोकादड़ी और जुएबाजी की धाराए है साथ नविंबर को दर्ज की गई इस एफायर में 31 लोग नामजद हैं जबकि एक आरोपी नामजद नहीं है इस एफायर में एक्टर साहिल खान को भी आरोपी बनाये गया है एफायर के मताबिक साहिल ने ना केबल महादेव एप का प्रोमोशन किया बलकि उससे दबा कर पैसा भी कमाया दुबई में महादेव की जो पार्टी हुई थी उसमें भी साहिल खान की तस्वीरे सामने आई थी इस मामले की जाच एडी भी कर रही है और वो अब तक 450 करो रुपए की संपत्ती और कैश की जबती कर चुकी है और इस मामले में अभी तक 14 लोग गिरफतार किये गए हैं इडी के मताबिक सौरप, चन्राकर और रवी उपल विदेश में बैट कर बैटिंग का रैकेट चला रहे हैं जिसकी चपेट में ना जाने कितने लोगों के आने की संभावना जताई जा रही है